नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है shivay astrologer में। आज के इस वीडियो में हम चर्चा कर रहे हैं केपी कृष्णमूर्ति यानी कि केपी ज्योतिष जो पद्धति है उसके द्वारा विवाह के फलादेश को समझना, और साथ में जब हम विवाह का फलादेश करते हैं तो उसमें एक त्रुटि रह जाती है। कई बार कई सारे ज्योतिषाचार्य जो हैं वो गलती करते हैं। जैसे मेरे पास कई सारे जो ज्योतिषाचार्य हैं वो आते हैं, उनसे वाद विवाद होता है, उनसे जो है वो कुंडलियों के ऊपर फलादेश करते हैं। कुछ लोग मेरे से सीखने के लिए आते हैं तो वो जहाँ से भी पहले सीखे हुए होते हैं तो वो एक प्रिंसिपल होता है उनके पास, या सबके पास एक ही प्रिंसिपल होता है जो केपी ज्योतिष करता है। जैसे मैं भी हूँ तो मेरे पास भी वही है कि सेवंथ हाउस का जो कस्पल सबलॉर्ड होता है, यानी कि ये जो सातवां घर है इसका जो कस्पल सबलॉर्ड है वो प्लेनेट और उसका स्टारलॉर्ड और सबलॉर्ड अगर दो सात ग्यारह या फिर दो पाँच सात नौ ग्यारह या बारह जैसे भावों को भी दिखा देता है तो विवाह के योग जो है वो यहाँ पे है और उसमें विवाह के योग हो सकते हैं, विवाह का प्रॉमिस हमारे हो जाता है। लेकिन कई केस में देखा गया कि सेवंथ हाउस जो है वो बिल्कुल भी ना कर देता है कि भाई यहाँ पे विवाह का कोई भी योग नहीं है। तो उसमें क्या करते हैं, बहुत सारे लोग तो उसे कह देते हैं भाई अब तुम्हारा डिने हो गया या फिर तुम्हारा होगा ही नहीं। नहीं, उसमें हमें एक कदम और आगे बढ़ा के कुछ चीज़ों को आंकलन करते हैं। जैसे मैं आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ें बताता हूँ। जैसे व्यक्ति जो है वो जन्म लेता है और जन्म लेने के बाद पढ़ाई करता है और पढ़ाई के बाद नौकरी और नौकरी के बाद जो है विवाह और विवाह के बाद संतान। ये जो है वो नॉर्मल चीज़ें हैं, यानी कि ये सामान्य चीज़ें हैं, वो सभी व्यक्तियों के साथ होती है। तो सभी व्यक्तियों के साथ जो सामान्य चीज़ें हैं तो इसका तात्पर्य क्या है कि इसके कॉम्बिनेशन भी सामान्य होंगे। कोई इसमें ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा सटीक दो सात ग्यारह या दो पाँच सात ग्यारह आने की जरूरत नहीं है, एक भाव से भी काम चल जाता है। तो ये है। अब क्या होता है कि अगर सेवंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड अगर बिल्कुल भी डिनाई करता है तो वहां पे बैठे हुए ग्रह या फिर सेवंथ हाउस को दृष्ट करने वाले ग्रह को भी हम कस्प सबलॉर्ड के माध्यम से देख सकते हैं। इसमें आपको केपी कृष्णमूर्ति के लिए आपको दो चीजें देखनी पड़ती है। जैसे कि इस जन्म कुंडली के अंदर सेवंथ हाउस में जैसे गुरु बैठा है तो इसको लेंगे। अगर यहाँ पे कोई ग्रह बैठा ही नहीं है तो हम क्या करेंगे, तो हम यहाँ पे सीधा का सीधा यहाँ पे जो दृष्टियां हैं वहां पे जाएंगे और वहां पे जाने के बाद जो वेस्टर्न एस्पेक्ट्स है उसमें आप प्लेनेट टू कस्प उस पे जाके आप सेवंथ हाउस के कस्प को कौन देखता है, तो यहाँ पे देखिए सेवंथ हाउस के को जो कस्प है उसको एक तो सूर्य देखता है, एक यहाँ पे बुध देखता है, एक यहाँ पे शुक्र देखता है और एक यहाँ पे केतु देखता है। तो ऐसे ग्रहों की दशाओं में और इन ग्रहों के द्वारा हम यहाँ से भी आंकलन निकाल सकते हैं। जैसे मैंने कहा आपको सामान्य, जब हम सामान्य बात कर रहे हैं तो हम इन चार ग्रहों के द्वारा भी आंकलन निकाल सकते हैं। ये आपको थोड़ा अजीब लग रहा होगा कि नहीं नहीं ऐसा तो हो नहीं सकता, ऐसा प्रिंसिपल नहीं, लेकिन कई केस में अब आप कहोगे ऐसे तो फिर कोई व्यक्ति कमारा ही नहीं रहेगा। नहीं, ऐसा हो सकता है, कंवारा रह सकता है। जैसे आप यहाँ पे देखिए पांचवें घर के ठीक सामने कोई भी ग्रह नहीं है।
और पांचवें घर में कोई भी ग्रह नहीं है, और पांचवें घर का कस्पल सबलॉर्ड अगर डिनाई कर देता है तो फिर यहाँ पे वो दिक्कत आ जाती है। तो जिस व्यक्ति की शादी नहीं हुई है, जिस व्यक्ति को बच्चा नहीं हुआ है, ये क्या है, असाधारण है। वो कैसा होता है, वो कॉम्बिनेशन आपका 100 में से 1, 2, 3, 5 या फिर बहुत ही कम से 8, इससे ज़्यादा व्यक्ति नहीं होंगे। तो इसलिए ऐसे कॉम्बिनेशनों की तलाश ज़्यादा करनी पड़ती है। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए सूर्य की दशा चल रही है या सूर्य की अंतर्दशा चल रही है, तो आप सूर्य यहाँ पे अच्छी दृष्टि से देख रहा है तो उसकी अंतर्दशा में आप अगर वो 2 7 11 दिखा देता है तो आप उसके संयोगों को ले सकते हो। जैसे मैंने देखो सूर्य को लिया और सूर्य यहाँ पे देखिए 7 10 11 दिखा रहा है, इसका मतलब है कि सूर्य की दशा में विवाह हो सकता है। हाँ, सेवंथ हाउस का जो कस्पल सबलॉर्ड है अगर उसने डिनाई कर दिया है तो जाहिर सी बात है विवाह लेट होगा। उसमें उसके भावों को समझना पड़ेगा, कौन से भाव दिखा रहा है, उनके माध्यम के द्वारा भी विवाह कर सकते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखा, हम सीधे प्रिंसिपल पे चलते हैं शुरुआत से। जैसे इस जन्म कुंडली में हमने देखा कि सेवंथ हाउस का जो कस्पल सबलॉर्ड है वो है वीनस, यानी कि शुक्र जो है, और नक्षत्र है भरणी, वो भी शुक्र का ही नक्षत्र है, यानी कि इसका जो स्टार लॉर्ड है वो भी शुक्र ही है। तो शुक्र जो है वो यहाँ पे जन्म कुंडली के अंदर अपने ही स्टार में है और अपने ही सबलॉर्ड में बैठा है, यानी कि शुक्र जो है वो वक्रीय है, तो तेज रिजल्ट देगा। साथ में शुक्र जो है वो यहाँ पे अपने स्टार और अपने सबलॉर्ड में है, तो वो अपने रिजल्ट जो है वो बहुत ही तीव्र गति से और 100% और सटीक रिजल्ट देगा। तो यहाँ पे अगर हम शुक्र को देखेंगे तो शुक्र को आप यहाँ पे देखिए 10 10 1 8, यानी कि 1 और 10 दिखा देता है, ये तो एकदम बिल्कुल ही डिनाई कर दिया। और यहाँ पे जो है 8 8 दिखा रहा है, इसका मतलब क्या है, 8 का मतलब सेक्सुअल प्लेजर है, तो इसके लिए भी शादी के योग बनते हैं। तो ये भी एक प्लस पॉइंट है शादी के विवाह के संबंधों में कि भाई अगर कुंडली में आठवां घर दिखाया है, सेक्सुअली प्लेजर दिखाया है, इसका मतलब विवाह तो होगा। विवाह नहीं होगा तो वो बाहर कहीं भी जो भी करेगा करेगा, लेकिन ये योग दिखाया, इसका मतलब है अगर हम नेचुरली माने तो विवाह के योग छोटे से एक रियर केस के बन गए हैं। आठवां घर ऐसे भी होता है कि भाई डिले होगा, होगा जरूर लेकिन डिले होगा, देर आएगा दुरुस्त आएगा, या फिर एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। जैसे कुछ लोग जो हैं वो पैसे दे के लाते हैं, कुछ लोग उम्र में छोटी या बड़ी या सेकंड मैरिज वाली औरत को या सेकंड मैरिज वाला जो लड़का है उस तरह से वो शादी कर लेते हैं, एडजस्टमेंट करते हैं। तो ये एडजस्टमेंट को भी आठवां का दिखा देता है। तो शुक्र यहाँ पे बिल्कुल भी यहाँ पे जो है वो प्रॉमिस नहीं कर रहा है, बिल्कुल ही डिनाई कर देता है, क्योंकि शुक्र अपने ही नक्षत्र और अपने ही उपनक्षत्र के द्वारा यहाँ पे रिजल्ट को काट देता है कि यहाँ पे शादी अब यहाँ पे योग नहीं है, लेकिन शादी तो होगी क्योंकि ये एक सामान्य चीज़ है। हम यहाँ पे गुरु को देख सकते हैं, गुरु क्या दिखाता है। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं गुरु को, अब सेवंथ हाउस का कस्पल सबलॉर्ड से हमारी बात हट चुकी है क्योंकि वो प्रोमिसेस है। कई लोग कहते हैं कि प्रोमिसेस नहीं है तो हो ही नहीं सकता, ऐसा कभी नहीं है। प्रोमिसेस नहीं है तो हो सकता है। अब जिसके पांचवें घर में कोई ग्रह नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कि वहां पे संतान नहीं होगा। पांचवें घर का मालिक डिले कर देता है, इसका मतलब ये नहीं कि संतान नहीं होगा, होगा वो। तो अब ये जो गुरु है वो क्या रिजल्ट दिख रहा है, 7 और 3 और 6, और 6 तो यहाँ पे आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि विवाह तो होगा लेकिन थोड़ा तनावपूर्ण डिले और या फिर कॉम्प्रोमाइज मैरिज होने का योग बनता है। तो यहाँ पे गुरु ने दे दिया है, तो इस तरह से हम यहाँ पे रिजल्ट को देख सकते हैं कि भाई गुरु ने दे दिया, नहीं तो हम जो एक्सपेक्ट्स है उनके द्वारा भी उसके रिजल्ट को हम आंकलन में लिख सकते हैं। सामान्य चीज़ों का, असामान्य चीज़ें हैं उनका रिजल्ट हम एक्सपेक्ट से नहीं लेंगे, उसमें हम हंड्रेड परसेंट प्रोमिसेस को ही देखेंगे। जैसे एक्सीडेंट है वो असामान्य है, हर व्यक्ति का नहीं होता है, बहुत ही कम होता है। जैसे तलाक है वो असामान्य है, हर व्यक्ति का नहीं होता है, बहुत ही कम लोगों का होता है। तो इसी प्रकार अब संतान है तो शादी हुई है तो संतान सबको होगी। कोई अगर हम अपने परिवार में देखते हैं तो अगर हम परिवार में सात लड़के हैं तो सात में से सातों को होगी या फिर किसी एक को नहीं होगी, लेकिन होगी सबको। तो इस तरह से जो चीज़ सामान्य है उसके लिए हम कुछ कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं। वैदिक ज्योतिष में यही खासियत है, इसीलिए वैदिक ज्योतिष जो है वो बहुत ही स्ट्रांग है, क्योंकि उसमें जो रिजल्ट है वो कहीं ना कहीं आपको देता ही देता है। केपी कृष्णमूर्ति को आपने बांध दिया है, लेकिन जब हम इसमें भी रिसर्च करते हैं, रिसर्च से रिसर्च करते रहते हैं तो कुछ चीज़ें नई निकल के आ जाती है। जैसे बहुत सारे ज्ञानी लोगों से मिलते हैं तो वो कुछ ना कुछ क्लू दे देते हैं। तो इस तरह से आप जो हैं वो इसका फलादेश करते हैं। जैसे संतान का हम बात कर रहे थे उसमें, तो संतान का देखिए पांचवा जो घर है फिफ्थ हाउस इम्पिटी है, और फिफ्थ हाउस का कस्पल सब लॉर्ड यहाँ पे जो है वो सूर्य है। और सूर्य यहाँ पे अगर आप देखोगे तो सूर्य जो है वो केतु के नक्षत्र में है। सूर्य यहाँ पे क्या रिजल्ट दिखा रहा है? सूर्य जो है वो यहाँ पे जो है वो सातवां, दसवां, ग्यारहवां, तो ये तो प्रॉमिस कर रहा है। अगर ये प्रॉमिस नहीं करता तो फिर हमें संतान के भी योग नहीं बनते। फिर मान लीजिए ये शुक्र की तरह प्रॉमिस नहीं करता और फिर हम क्या करते उसकी एस्पेक्ट्स यानी कि जो दृष्टियां हैं उसमें जाते, यहाँ पे कस्ब में देखते तो यहाँ पे कोई भी जो है वो सातवें घर को देखता ही नहीं, सारे नेगेटिव एनर्जी से देख रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे संतान के योग डिले हो जाते हैं। जैसे लाभ घर है यहाँ पे इलेवंथ हाउस, तो इलेवंथ हाउस यहाँ पे क्या हुआ, कट गया, इलेवंथ हाउस के योग कट गए, तो यानी कि इलेवंथ हाउस में यानी कि लाभ से संबंधित चीज़ें यहाँ पे नहीं मिलेगी। तो इस तरह से आप जो है इस चीज़ को समझ सकते हैं। हमें जब फलादेश करते हैं तो दो महत्वपूर्ण चीज़ों को ध्यान में रखना चाहिए, सामान्य और असामान्य। कई बार बहुत सारे केपी कृष्णमूर्ति पद्धति वाले जो प्रोमिसेस को इतना बड़ा मान लेते हैं कि वहां से ही रिजल्ट आना है, जरूरी नहीं है। आप अपने आंकलन में कुछ न कुछ लचीलापन ला सकते हैं और उसके द्वारा आंकलन निकाल सकते हैं। जैसे इस कुंडली में हमने दिखाया, इसमें डिले है, तनावपूर्ण स्थितियां हैं, कॉम्प्रोमाइज मैरिज है, लेकिन है, प्रॉमिस नहीं है फिर भी है। क्यों? वो इसी तरीके से है, गुरु ने दे दिया क्योंकि वहां पे गुरु बैठा था। अगर गुरु नहीं होता तो दृष्टियों के माध्यम से हम निकाल सकते थे। तो आज का ये जो वीडियो था आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।